प्रस्नावली 11.1 के प्रस्न 1 से 10 तक के प्रस्न को हमने पार्ट 1 वीडियो में हल किया था आज पार्ट 2 वीडियो में हम प्रस्नावली 11.1 के प्रस्न 11 से आगे 11 और उसके आगे के प्रस्नों को हल करेंगे तो प्रस्न 11 है यदि व्यांजकों का चित्र द्वारा दिखाया गया है कुछ ब्यंजकों को इन छित्रों के द्वारा दिखाया गया है, यह तिरभूज है, यह आयत है और यह वृत है, triangle, rectangle and circle तो हमारा तीन प्रसनिस में है, मैं यह दूसरा प्रसन ले रहा हूँ दूसरा प्रस्ट में है एक triangle प्लस एक और triangle माइनस ये circle तो आएए इसका मान बैठाते हैं यहाँ triangle का मान दिया हुआ x square प्लस y square तो यहाँ मान बैठा देते हैं x square प्लस y square फिर से ये triangle है तो इसका फिर वही मान होगा x square प्लस y square माइनस ये circle है इसका मान यहाँ दिया हुआ है तो ये bracket देते हैं पहले x square प्लस y square प्लस 1 अब x square प्लस y square प्लस x square प्लस y square माइनस और ये bracket हटाएंगे तो चुकी bracket से पहले minus है इसलिए bracket के अंदर के चिंज़ों हैं वो बदल जाएंगे तो ये हो जाएगा x square माइनस y square माइनस 1 यहाँ हम देख रहे हैं ये माइनस x square है और यहाँ ये प्लस x square है प्लस y square माइनस 1 यही हमारा एंसर आ गया अब हम प्रस्ण संखिया 12 देखते हैं वेखा एक व्यंजक x plus y plus 1 प्राप्त करना चाहती है उसे 2x square प्लस x plus 2 में कौन सा व्यंजक घटाना चाहिए अर्थार इस व्यंजक से हम कौन सा व्यंजक घटाएं कि ये आजाए x plus y plus 1 तो इसके लिए हम इस व्यंजक से इस व्यंजक को घटा देंगे तो वो अभिस्ट व्यंजक हमें मिल जाएगा तो आएए हम लोग घटाते हैं 2x square प्लस x प्लस 2 घटाओ x plus y plus 1 तो ये 2x square प्लस x प्लस 2 माइनस ये ब्रैकेट खोलेंगे तो अंदर का चिन बदल जाएगा तो ये x minus y minus 1 यहां देख रहे हैं ये प्लस x है और ये minus x तो ये cancel हो गया है तो ये हमारा बच गया है 2x square minus y और ये plus 2 और minus 1 ये हो जाएगा plus 1 इसलिए जो अभिस्ट व्यांजक हमारा है जो हमें चाहिए था अभिस्ट व्यांजक ब्रावर 2x square minus y plus 1 प्रस्ण संखिया 13 x प्रावर 2 के लिए निम्रलिखित बहुपदों का मान ग्याद कीजिए यहां x का मान दिया हुआ है और इस मान को बैठा कर ये जो बहुपद दिये हुए है इनका मान निकालना है तो ये मैं पहला चौथा नमबर प्रस्ण ले रहा हूँ x square plus 2x plus 1 तो यहां x का मान हमें कितना बैठाना है 2 तो मान बैठाते हैं x की जगर 2 ये square है plus 2 into x का मान फिर यहां 2 plus 1 तो ये 2 का square यानि 2 का वर्ग यह हो गया 4 और ये 2 दो नी 4 और ये 1 तो ये हो गया 4, 4, 8 और एक 9 तो इस बहुपत का हमारा माना गया 9 अब इसी तरह से बाकी प्रश्ण आप खुद से हल करेंगे अब इसके बाद question number 14 इसका मैं तीसरा नमबर ले रहा हूँ ये है n का घात 3 जोड 4 n का घात 2 जोड 4 n माइनस 2 यहाँ निमलिखित वेंजकों का मान गयात कीजिए यदि n ब्रावर माइनस 2 है यहाँ n का मान माइनस 2 दिया हुआ है चलिए अब इसको बैठाते हैं हम लोग n के जगा माइनस 2 रखे और ये घात 3 और जोड चार गुना फिर ये माइनस 2 और इसका स्क्वार यानि वर्ग और ये चार गुना माइनस 2 और फिर ये माइनस 2 तो ये 2 का अगर हम माइनस 2 को 3 बार गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस 8 2 को 3 बार करते हैं 2 दूरी 4 दूरी 8 और ये माइनस अगर ये 3 बार होगा तो ये चुकि विसम है 3 इसलिए ये माइनस होगा अब ये है 4 गुना यह minus 2 का square करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा 4 minus 2 को 2 बार करेंगे तो 4 होगा तो यह 4 होगा और यह plus 4 को minus 2 से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा minus 8 और फिर यह minus 2 तो यह हो गया minus 8 जोड़ 16 और यह plus minus minus 8 और फिर minus 2 अब हम positive को एक जगा रखते हैं धनात्मा को 16 और ये फिर negative है minus 8 minus 8 minus 2 तो ये 16 और ये minus 8 minus 8 minus 2 इसको जोड़ते हैं तो ये वो जगा 8, 8, 16 और 2, 18 हम जानते हैं कि एक तरह के चिन रहते हैं तो वो जोड़ जाते हैं तो ये तीनों minus हैं तो जुड़ गया तो ये यहां हो गया minus 18 आब 16 minus 18 ये हो जाएगा हमारा minus 2 तो इस तरह से इस व्यांजक का हमारा माना गया minus 2 प्रस्न संख्या 15 यदि A ब्राबर minus 2 और B ब्राबर 2 है तो निम्नलिखित व्यांजकों का मान ग्याद कीजिए इसमें 4 प्रस्न दिये हुए हैं मैं इसका भी चौथा प्रस्न ले रहा हूँ प्रस्न संख्या 15 पंदर का ये चौथा और ये है A का घात 3 घटाओ B का घात 3 बटा 3 तो आईए A और B का मान बैठाते हैं तो A का मान है minus 2 तो ये minus 2 का घात 3 और minus ये B की जगा है 2 तो 2 का घात 3 और बटा में है 3 बराबर ये minus 2 को अगर हम 3 बार गुना करेंगे तो ये हो जाएगा minus 8 और ये है 2 को हम 3 बार गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 8 बटा 3 तो ये minus 8 और minus 8 ये हो जाएगा minus 16 बटा 3 तो यही हमारा answer आ गया अब इसी तरह से आप प्रस्ण संख्या एक, दो और तीन को भी हल करेंगे अब प्रस्ण संख्या सुल्ला ये है व्यंजक N स्क्वाइर का मान ग्याद कीजिए जब ये N होना चाहिए जब N ब्राबर एक, दो, तीन, डौट, डौट, दस आपके द्वारा परिकल्पित किये गए N स्क्वाइर के मानों का एक पैटर्ण दिखाईए तो यहाँ N का मान दिया हुआ है और हमें N स्क्वाइर निकालना है तो N का मान है यहाँ एक, दो, तीन, डौट, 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 दस देगा, दो का स्क्वाइर, यह चार, N स्कल्ट टू त्री, तो N का घाथ, तीन, स्वारी, N का घाथ, दो, तो यह तीन का घाथ, दो, यानि नौ, N का मान जब चार हो गया, तो N का घाथ, दो, बराबर हो जाएगा, चार का वर्ग सुल्ट, इसी तरह से दस तक हम निकालेंगे, अब जो पैटर्ण है, पैटर्ण आप देख रहे हैं, यह क्या है रहा है, एक, चार, नौ, सुल्ट, यह प्रकृत जो संख्याएं हैं, उनका यह वर्ग आता जा रहा है, तो इस तरह से आगे आप खुद से निकालेंगे, प्रस्ण संख्या 17, यदि A ब्राबर 2 और B ब्राबर 1 है, तो दिखाईए, यहाँ चार प्रस्ण दिये हुए हैं, इसमें से मैं दूसरा नंबर प्रस्ण ले रहा हूं, तो यह है A स्क्वार माइनस 2AB प्लस B स्क्वार इसकल टू, A माइनस B का होल स्क्वार, यानि पूरे का वर्ग, तो इसे हमें सिद्ध करना है कि यह इतना ब्राबर इतना, तो हम जानते हैं, बाएंवाले को बोलते हैं, हम LHS, लिफ्ट हैंड साइट, तो लिफ्ट हैंड तो अभी इसका हम मान निकालते हैं, A बराबर 2 और B बराबर 1 रखे, तो A के जगा हम 2 रखेंगे, तो यह हो गया 2 का वर्ग, माइनस 2 गुना 1, B का चुकी मान 1 है, और B स्क्वार यानि 1 का स्क्वार, तो यह 2 दुनी 4 हो गया, माइनस 2 दुनी 4 हो गया, प्लस 1 तो इसका मान आ गया, यह प्लस 4 माइनस 4 हो जाएगा, तो बजगिया प्लस 1, इसका मान LHS में हमारा बान आ गया 1, अब हम RHS का मान निकालते हैं, RHS, यानि right hand side, तो right hand side में क्या है, A माइनस B का whole square, तो यह है A माइनस B का whole square, अब यहां मान बैठाते हैं, A का मान 2 और B का मान एक और इसका whole square तो दो घटाओ एक क्या होता है? एक होता है और एक का square यानी एक तो ये हमारा proof हो गया इसलिए हम देख रहे है LHS का मान भी एक है RHS का मान भी एक है इसलिए LHS is called to RHS सत्यापित ये हमारा proof हो गया सत्यापित ये प्रूफ जो कहें आप इसी तरह से बाकी जो प्रस्ण बच गये हैं उनको आप खुद से हल करेंगे अब हम 18 नमबर प्रस्ण ले रहे हैं question नमबर 18 यहाँ है व्यांजक A-B whole square plus 2AB का मान ग्याद कीजिए यदि A ब्राबर 3 और B ब्राबर 2 है तो आईए इसका मान निकालते हैं A-B का whole square plus 2AB ब्राबर तो A का मान कितना है अमारा 3 और B का मान कितना है 2 और यह square और 2 A का मान है 3 और B का मान है 2 तो 3 घटा और 2 हमारा एक हुआ एक का घात 2 और यह 2 तियाई 6 दुने 12 और एक का घात 2 यह इसका मन क्या होता है 1 जोड 12 तो यह 1 जोड 12 यह आगे हमारा 13 तो यह जो हमारा व्यांजक दिया हुआ था इसका मान हमारा आगया 13